यहाँ मज़ा ना आ रहा, नीचे चलना है, नीचे।
I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast.
Hey guys, welcome back to my channel. तो आज का सीन कुछ ऐसा, आज जाने वाला हूँ मैं तोता मैना की कब्र पे। तोता मैना की कब्र के पास एक कुआं है, सुल्ताना डाकू का चोर कुआं। तो काफ़ी फैक्ट सुने हैं कब्र के बारे में और चोर कुएं के, तो सोचा क्यों ना वहीं जाके देखा जाए। तो संभल से 5-6 किलोमीटर आगे एक गांव है, गांव का नाम है कमलपुर सराय। तो वहीं स्थित है चोर कुआं और तोता मैना की कब्र। तो काफ़ी पुरानी है कब्र और चोर कुआं। तो आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा और दिखाऊँगा। तो चलिए मिलते हैं कमलपुर सराय में।
A few moments later.
तो कमलपुर सराय पहुंच गया मैं। आप मेरे पीछे रोड देख रहे हो, ये संभल से आ रहा है, इधर से रोड, इधर से आया हूँ मैं। और अब जा रहा हूँ मैं तोता मैना की कब्र पे। तो सामने देख सकते हो आप, ये है तोता मैना की कब्र पे जा रहा रास्ता। तो चलो चलते हैं एंड देखते हैं। तो फाइनली तोता मैना की कब्र पर पहुंच गए। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, इसी रोड पे है मेरे बराबर में, और तोता मैना की कब्र है ये। अभी मैं आपको धोरे जाकर दिखा देता हूँ। ये ही है तोता मैना की कब्र, और इसकी बगल में है, और उस पेड़ के नीचे है चोर कुआं, इस पेड़ के नीचे। तो यहाँ भी जाएंगे हम और चोर कुएं में अंदर देखेंगे और आपको दिखाएंगे। तो पहले तोता मैना की कब्र देख लेते हैं। तो इसकी जो मिस्ट्री है तोता मैना की कब्र की, तो ये पृथ्वीराज चौहान ने बनवाई थी। मतलब तोता और मैना एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और पृथ्वीराज चौहान इनको देखते थे। तो एक दिन ये मर गए तोता और मैना, तो इन्हें दफन करके इनकी कब्र बना दी। तो ये तोता मैना की कब्र है, तो काफ़ी मशहूर है। और इसमें कुछ लिखा हुआ भी है अजीब भाषा में, फ़ारसी, उर्दू, पता नहीं किस किस भाषा में लिखा हुआ। तो इसको कोई नहीं पढ़ पाया अभी तक। बहुत से लोग आते हैं बहुत बहुत दूर से, लेकिन इसको अभी तक कोई नहीं पढ़ पाया। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, और अगर आप पढ़ सको तो पढ़ लेना। ये है, इस पर पता नहीं क्या लिखा हुआ है, ये कुछ खजाने का राज है इस पर लिखा हुआ, चारों तरफ कब्र की। तो इसको कोई नहीं पढ़ सकता, ऐसा लोग कहते हैं। कुछ खजाने का राज लिखा हुआ है इसमें, तो इसे दुनिया में एक ही इंसान पढ़ सकता, और वो हूँ मैं।
इस पे लिखा हुआ Suhail SK vlog YouTube channel को सब्सक्राइब करें।
बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा साल।
हम तो बचपन से ही तेज़ हैं। चलो बाकी ये हो गई कबर। आप अगर इसके बारे में आपको ज़्यादा जानना हो तो आप यूट्यूब पर सर्च कर लेना, इसकी बहुत रहस्य फैक्ट्स वगैरह आ जाएंगे, काफ़ी देखे मैंने। अब आपको मैं चोर कुआं दिखा देता हूँ, तो चलिए वहीं पे चलते हैं। तो ये है वो पेड़, इस पेड़ के नीचे ही है चोर कुआं, तो चलो वहीं पे चलते हैं। तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं चोर कुएं के पास और आपको दिखाते हैं और अंदर जाकर भी दिखाएंगे, पहले ऊपर से दिखा देते हैं। तो ये है, इसमें चोर आते थे, शायद ये नीचे जाने का रास्ता था पहले। ये जो आप देख रहे हो इसमें जाते थे शायद चोर, घोड़े बाहर खड़ा करके इसमें छलांग लगा देते थे, फिर गायब हो जाते थे। काफ़ी ख़तरनाक है ये, बहुत रहस्य लग रहा। आपको मैं दिखा देता हूँ अलग अलग सीन से बी रोल प्ले करके। ये है इसमें अंदर जाने का रास्ता, तो चलो अंदर चलते हैं एंड आपको अंदर से दिखाते हैं। तो काफ़ी डर लग रहा, ये नीचे वाली मंजिल में को जाने का सीढ़ी ये है रास्ता, जो कि हम नहीं जाएंगे क्योंकि अभी हमें और भी व्लॉग बनाने हैं। तो काफ़ी ख़तरनाक है, आप देख सकते हो। काफ़ी पुराना भी है लेकिन ये ठीक ठाक रुका हुआ है अभी। इधर से आए थे हम ये रास्ता, तो आगे चलते हैं। तो काफ़ी अंधेरा हो रहा, डर भी लग रहा, बट चलते हैं, कोई नहीं। इसमें ये पेड़ भी जम रहा, पकड़ लिया। एक रास्ता ये है नीचे वाली मंजिल में गुजारा, तो ये मैंने फ्लैक्स जला रखी है तो तब भी ज़्यादा नहीं चमक रही है। तो पीछे को आ जाओ। तो ये 7 मंजिल था जो कि अब 2 मंजिल बचा है। ये मिट्टी विट्टी पड़ गई इसमें, आप देख सकते हो, लेकिन अभी भी काफ़ी ख़तरनाक है। अभी 2 बचा फ़िलहाल, 2 मंजिल, ये 7 मंजिल था ऐसा लोग बताते हैं। तो अब हमें चलना चाहिए बाहर, बहुत टाइम हो गया और इस व्लॉग को एंड करते हैं। अभी मैं आपको और दिखा देता हूँ ठीक से। और इसमें से एक सुरंग भी जा रही है जो कि दिल्ली जामा मस्जिद पर निकल रही है नीचे नीचे। तो संभल से दिल्ली 150 किलोमीटर का फासला। तो देख लो भाई कितना ख़तरनाक है ये।
I hope आपको व्लॉग पसंद आए, पसंद हो तो लाइक कर देना एंड चैनल पर हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, क्योंकि आपको इस चैनल पे ऐसी अमेजिंग शानदार व्लॉग मिलते रहते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और नए शानदार व्लॉग में। Tata bye.